Hello student, welcome back to CUET by Adda247। Student, आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ आपको लास्ट 20 डेज में आप रिवीजन कैसे करेंगे, लास्ट 20 डेज में आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजीज कैसी होनी चाहिए अपने CUET Exam को लेकर के, जिसमें आप जो है बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज मैं आपको स्ट्रेटेजी बताती हूँ। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आप अपनी प्रिपरेशन को टू पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। मतलब कि जो आप प्रिपरेशन कर रहे हैं उसको दो भागों में बांटोगे। कौन कौन से, एक होगा आपका स्ट्रॉन्ग पार्ट, दूसरा होगा आपका वीक पॉइंट। तो वीक पार्ट में और स्ट्रॉन्ग पार्ट में डिफरेंस क्या है, तो स्ट्रॉन्ग पार्ट हम पहले कर लेते हैं। तो इसमें जितने भी चैप्टर, जितने भी टॉपिक्स, जितने भी कंसेप्ट आप क्लियर कर चुके हो वो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ गए। उस पर ज्यादा टाइम वेस्ट आपको नहीं करना है, आपको सिर्फ क्या करना है, उसको रिवाइज करना है। ठीक है, सारे चैप्टर्स को आपको रिवाइज करना है, मोटे मोटे तरीके से फटाफट से उसको रिवाइज कर लेंगे। नेक्स्ट आता है आप रिवीजन के बाद उसमें प्रैक्टिस क्वेश्चंस लगाएंगे। नेक्स्ट आता है कवर ऑल द टॉपिक्स, एक भी टॉपिक्स को स्किप नहीं करोगे, करोगे तो हो सकता है वहीं से क्वेश्चन आ जाए और फिर आपको डिफिकल्टी फेस करनी पड़ेगी। नेक्स्ट अब बात करते हैं जो भी आपने नोट्स बनाए हैं, अब ये फाइनल टच देने का उसको टाइम आ गया है, तो फटाफट से जो भी नोट्स बनाए उसको रिवाइज करेंगे। अब बात आती है किसकी, हमारे वीक पार्ट की। वीक पार्ट में सबसे पहले, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपके जो भी कंसेप्ट, जो भी टॉपिक, जो भी आपके चैप्टर्स क्लियर नहीं है तो उनमें आप क्या करोगे, कंसेप्ट को क्लियर करने के लिए आप वीडियोस को वॉच करोगे, मतलब वीडियोस वगैरह देखोगे जिससे आपका कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए और आपके क्वेश्चन की डिफिकल्टी भी आपकी सोल्व हो जाए। नेक्स्ट हम बात करते हैं try and cover all the topics, सारे टॉपिक्स आपको कवर करने, एक भी स्किप नहीं करना है। नेक्स्ट बात आती है जब आपके टॉपिक्स क्लियर हो जाते हैं, कंसेप्ट क्लियर हो जाता है, फिर आप उसके बेस पर एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करेंगे। नेक्स्ट आता है सोल्व मॉक टेस्ट। इस टाइम जो आपको सबसे जरूरी जो चीज लगती है वो है आपकी मॉक टेस्ट, और जाहिर सी बात है कि मॉक टेस्ट लगा करके आप अपनी प्रिपरेशन को और ज्यादा बूस्ट कर सकते हैं। लास्ट में अगर बात करती हूँ कि पीवाईक्यूज को सॉल्व करना इस टाइम बहुत जरूरी है, क्योंकि इससे आपको आपके क्वेश्चन की स्ट्रेटेजीज पता चल जाती हैं। ये सारी चीजें आप पॉसिबल हो सकती है आप लोगों के लिए अगर आप संभव बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको डिफिकल्टी आ रही है कि अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है, लास्ट प्रैक्टिस आपको लेनी है, लेकिन इतने बड़े बड़े कंसेप्ट होते हैं उसको कहाँ से ले, तो बच्चे इसके लिए Adda247 की तरफ से आपके लिए संभव बैच को लॉन्च कर दिया गया, जहां पर वो चीज आप संभव कर सकते हो जिसकी आपने कल्पना कर रखी है। ठीक है, तो संभव बैच को ज्वाइन करने के लिए आपको ऊपर एक, अ, वीडियो दिखाई दे रही होगी, तो आप उसमें सारा प्रोसेस आप पूरा देख लेंगे और लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो इस संभव बैच में थोड़े से मैं आपको फीचर्स बता देती हूँ। संभव बैच में होगा क्या, सिटीज क्यू, सिटी क्यूज होंगे। अब सिटी क्यू क्या होते हैं बच्चे, सिटी क्यू होते हैं कंसेप्ट थ्रू द क्वेश्चंस, मतलब आपके हर क्वेश्चन को, हर कंसेप्ट को क्वेश्चंस के थ्रू समझाया जाएगा। और हाँ, इस पर आपको एक सबसे बड़ी अच्छी बात ये बता देती हूँ कि संभव बैच में अभी जो है वो 17% से डिस्काउंट हटा करके आपको कितने परसेंट का डिस्काउंट मिल रहा है, मतलब 17% का डिस्काउंट आप लोगों के लिए रिमूव कर दिया है। और अब इस कोड से लगा करके आप कितना 25% डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। कूपन कोड लगाएंगे दैट इज वाई फोर एट नाइन। तो बच्चे इस कूपन कोड को लगाकर आप मैक्सिमम डिस्काउंट जो है अवेल कर सकते हैं, और वो भी पूरे के पूरे 25%। जल्दी से जाएंगे, अपनी प्रिपरेशन को बूस्ट करेंगे, संभव बैच में एनरोल करेंगे और वहां पर लेकर जाएंगे, हम फाइनल पंच के लिए तैयारी करके जाएंगे। Clear? Have a nice day बच्चे।